Hi everyone welcome back to my channel तो मैंने एक दो दिन वीडियोस नहीं डाले क्योंकि मुझे फीवर था और फीवर था तो ऐसे में मैं पढ़ नहीं पाई। तो आज का ये जो वीडियो है तो इसमें मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ SBI clerk mains को मैं किस तरीके से लेकर चल रही हूँ, क्या मैं इस बार अलग सा कुछ पढ़ रही हूँ। जो I B P S P O mains हुआ था उसमें काफ़ी लिमिटेड पढ़ पाई थी मैं, लेकिन इस बार SBI clerk mains में थोड़ा बहुत मैंने चेंजेस किया है। तो देखो अगर मैं सबसे पहली बात कहूँ तो जैसे मैंने कहा था एक हफ्ते में सिर्फ एक ही मेंस का मॉक टेस्ट दूँगी मैं। यहाँ पर मैं मेंस लिखना भूल गई, मेंस का एक मॉक टेस्ट दूँगी मैं वीकली, और उसके बाद मैं सेक्शनल मॉक टेस्ट दूँगी। अब देखो, हफ्ते में अगर मैं एक दिन मेंस का मॉक टेस्ट दे रही हूँ तो बाकी दिन तो मैं नहीं दे रही, उसके नेक्स्ट डे मैं उसका एनालिसिस करूंगी। तो यानी बाकी के जो पाँच दिन होंगे उस दिन तो मुझे कुछ अच्छा मेंस का प्रैक्टिस करना होगा। तो अब ये जो बाकी सब नीचे है ये उसका है, ठीक है। तो देखो, सेक्शनल मॉक टेस्ट दूंगी मैं डेली, और डेली किस तरीके से, ऐसे नहीं तीनों सेक्शन के दे दिए, नहीं, एक दिन इंग्लिश, एक दिन क्वांट, एक दिन इंग्लिश, एक दिन रीजनिंग, इस तरीके से मेरा ये प्रैक्टिस रहेगा। और मैं ये दूंगी जो सेक्शनल मॉक है ये मेरे पास पड़े हुए हैं 2021 के, कुछ 2022 के हैं, और अगर 2022 की बात करूँ तो पाँच पाँच हर सेक्शन मॉक होते हैं। ऐसे करके टोटल हर एक सेक्शन के मेरे पास 10 सेक्शन मॉक हो जाएंगे दोनों साल के अगर मैं इंक्लूड करूँ तो, ठीक है। तो ये मैं सेक्शन मॉक यहाँ से दे दिया करूँगी। उसके बाद मैं दूंगी उसके बाद मैं करूँगी मिसलिनियस क्वेश्चन क्वांट के प्रैक्टिस, और ये मैं करूँगी पीडीएफ से। मिसलिनियस क्वेश्चंस कौन से, अब मैं आपको बताती हूँ। जिसने आईबीपीएस पीओ मेंस दिया हो तो वहां पर एक्स वाई की फॉर्म में कुछ क्वेश्चंस थे, कुछ आ, वो जो मिसिंग सीरीज थी कुछ अलग तरीके से, मतलब फिर जैसे मिसिंग सीरीज दे दी थी फिर उसमें थोड़ा सा वेरिएशन करके क्वेश्चंस में थोड़ा सा अलग अलग सा पूछ लिया था, तो उस टाइप के क्वेश्चन। अभी मुझे ये पीडीएफ मिली नहीं है, ये पीडीएफ मैं पहले देखूंगी, क्या पता गूगल कर लूँ मैं, कुछ कहीं से मुझे मिल जाए, पता करूंगी अपने फ्रेंड्स वगैरह से। तो अगर मुझे ये पीडीएफ मिल जाएगी तो मैं अपने ग्रुप में इसे शेयर कर दूंगी, तो आप लोग भी वहां से इसे प्रैक्टिस कर सकते हो। तो मिसलेनियस क्वेश्चंस क्या है क्वांट के, वो मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। उसके बाद रीजनिंग के लिए मैं करूंगी, देखो रीजनिंग में पजल वगैरह तो ये सारी मॉक से प्रैक्टिस हो जाएगी, और जो सेक्शनल मॉक दूंगी उससे प्रैक्टिस हो जाएगी। एक जो मेरा कॉन्सेप्ट है क्रिटिकल या फिर लॉजिकल, जो भी कहना ये कह लो, क्रिटिकल और एनालिटिकल शायद ये कहते हैं, तो ये वाली जो रीजनिंग होती है तो इसके जो कॉन्सेप्ट्स होते हैं ना मेरे हमेशा वीक ही हैं। मतलब मैं कितनी भी कोशिश कर लूँ, अगर मैं फाइव अटेम्प्ट कर रही हूँ तो फाइव में से मेरे टू ही करेक्ट जाते हैं, बाकी के तीन इनकरेक्ट हो जाते हैं। तो इस बार मैंने ये सोचा जो मेरे पास बुक पड़ी हुई है क्रिटिकल रीजनिंग की, मैं उससे बहुत सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करूंगी डेली के फिफ्टीन, तो मैं फिफ्टीन टू ट्वेंटी मैं प्रैक्टिस करूंगी, जिससे कि थोड़ा बहुत जो मेरी अंडरस्टैंडिंग स्किल्स है इस टॉपिक को लेकर वो थोड़ी सी मेरी इंप्रूव हो जाए, और जब तक मेंस आए तब तक मेरे अंदर काफ़ी इंप्रूवमेंट आ जाए इस वाले टॉपिक में। उसके बाद अगर मैं बात करूं इंग्लिश सेक्शन की, तो इंग्लिश सेक्शन एडिटोरियल जैसा मैं डेली रीड करती ही हूँ, उसमें वोकैबुलरी इंक्लूड होती है, दो एडिटोरियल होते हैं, एक में रीडिंग होती है, एक में स्किमिंग होती है। तो एडिटोरियल रीड अगर आपका मेंस है या नहीं है, या फिर कोई भी एग्जाम है या नहीं है, लेकिन फिर भी एडिटोरियल रीड करना चाहिए। फ़ायदा ये होता है किसी भी एक टॉपिक को लेकर आपको एक अच्छा नॉलेज रहता है, ठीक है। और इंग्लिश तो इम्प्रूव हो ही रही है रीडिंग और स्किमिंग से। और उसके साथ साथ परफेक्शन क्लास मैंने फिर से देखनी स्टार्ट कर दी है।
और ये मैं मतलब मेरे पास अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन है जो मैंने मैम की वजह से ही लिया था तो परफेक्शन क्लास मैं देख लूँगी। एक डेढ़ घंटे की होती है, एक घंटे बीस मिनट की ऐसी कुछ होती है। तो इंग्लिश का फ़िलहाल मेरा यही सब है। और एक मैंने इसमें वो नहीं लिखा हुआ करंट अफेयर्स तो करंट अफेयर्स तो चल ही रहे हैं। तो देखो सितंबर और अक्टूबर के तो किए हुए थे I B P S P O mains के टाइम पे। अब नवंबर करना है। नवंबर का फ़र्स्ट वीक भी मैंने किया हुआ था। अभी करंट अफेयर मैंने स्टार्ट नहीं किया है तो आज से मैं स्टार्ट कर दूँगी वो सब। और नवंबर का ही करूँगी अभी तो। और अगर देखो, अगर मेंस हुआ दिसंबर में तो सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर का कुछ। बस मैं इतना ही करंट अफेयर्स करूँगी SBI clerk mains के लिए, क्योंकि I B P S P O mains में आपने देख लिया होगा, ज़्यादा से ज़्यादा तीन महीनों का ही पूछा हुआ था। सिक्स सिक्स मंथ्स का करना मेरे को बेवकूफ़ी लगती है, क्योंकि इतना रिटेन नहीं कर पाते। तो देखो, इस बार मैंने कितने कम मंथ का किया था, सिर्फ़ दो महीने का किया था और अक्टूबर अच्छे से किया था तो मैं पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन पूरे शॉर्ट टिक करके आई थी वहाँ पे। मतलब मेरे को यह था मैं सिर्फ़ कट ऑफ़ निकाल दूँ, लेकिन मैंने अच्छा कर लिया था तो वो चीज़ काफ़ी सही थी। दो महीने से अगर पंद्रह क्वेश्चन बन सकते हैं तो तीन महीने से और अच्छे बन सकते हैं। जी ए में ईजिली मेरे को ऐसा लगता है जिसने पढ़ी होती है ना तो वो बीस तक स्कोर कर लेता उसमें पीओ मेंस में। अब S B I clerk mains में देखते हैं जीए सेक्शन किस तरीके से आता है। और ये क्लर्क का मेंस है तो पीओ के मेंस से तो थोड़ा इजी ही होगा। तो इसके आप लोग मॉक दे सकते हो मेंस के तो उससे आपको थोड़ा बहुत आइडिया हो जाएगा इसका लेवल कैसा है। और लास्ट ईयर जो प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर्स होते हैं, जो फ़र्स्ट टाइम दे रहे हैं एसबीआई क्लर्क का मेंस तो वो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर ज़रूर एक बार चेक कर ले और उसे सॉल्व करे। इससे आपको एक अच्छा खासा आइडिया हो जाएगा। कम से कम लास्ट थ्री ईयर्स का तो सॉल्व करना ही करना, ठीक है? दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार बीस और 2021 इन तीन सालों के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हैं वो सॉल्व करो। बहुत अच्छी आप लोगों की प्रैक्टिस भी हो जाएगी और आपको एक आइडिया भी मिल जाएगा कि क्लर्क मेंस में जो क्वेश्चंस का जो लेवल होता है वो किस लेवल का होता है। तो ये सब आपको करना है SBI clerk mains के लिए। आई I mean mean, ये सब मुझे करना है। आप लोग क्या कर रहे हो वो आप ही जानते हो या फिर मुझे कमेंट सेक्शन में बताना आप लोग अलग सा क्या कर रहे हो। मैं तो यही सब करूँगी। और कुछ और चीज़ें हैं जो मुझे इंक्लूड करनी है लेकिन फ़िलहाल अभी नहीं वो रिज़ल्ट के बाद मैं करूँगी। जब होता है ना थोड़ा सा एग्ज़ाम जब एकदम नियर आ जाता है तो उसके बाद जो पढ़ने की जो हमारी एफिशिएंसी होती है उसे इंक्रीज़ और और ज़्यादा करना होता है तो वो सारी चीज़ें मैं तब इंक्लूड करूँगी। तो ये था S B I clerk mains का मेरा डिटेल में मैंने जो आपको कुछ भी बताया। और हाँ मॉक का मुझे स्कोर भी शेयर करना है आप लोगों के साथ, वो मैं कल की वीडियो में कर दूँगी। तो चलो फिर अगर कोई फ़र्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आया है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। अब मिलेंगे बहुत जल्द कल नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Till then take care and bye bye.